हाई फ्रेंड्स मेरा नाम प्रदीफ है आज के इस वीडियो में बात करने वाले क्लास बी आइप आड्रेसिंग के बारे में पिछने वीडियो में हमने क्लास एक आइप आड्रेसिंग के बारे में जाना था तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइ पेटरस की जो रेंज होती है 128.0.0 से लेकर 191.255.255.255 पे एंड होता है इसे याद रखिए हो सकता है इंटर्वी में आप से पूछा जाए तो क्लास बी में क्लास ए में जो हमारी नेटवर्क बिट थी वह 8 थी और होस्ट बिट 24 थी बट क्लास बी में 60 बीट नेटवर्क आइडिये हमारी और सॉस्ट बीट होस्ट आइडिये और सब्सक्राइड बिटारर्ओं और से की यह नेटवर्क एड्रस को रिप्रेजेट कर रही है तो क्लास ए में जो हमारी और मने दूनों से उप स्पड्स यह बिट फिक्स होती है ठीक है तो जो हमारे पास पॉसिबल नेटवर्क बीड बसती है जिसको हम यूज कर सकते हैं तो फोर्टीन बसती है ठीक है तो हमारा क्लास भी का अगर आईपी अट्रेस हम बाइनरी में देखें कि कहा से स्थार्ट हो रहा है तो वह होता है वन जिरो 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 डॉट बाकि तीन ओक्टेट में जिरो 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 जिसको हम अगर डे invisible में देखें तो 128.00.00 और खत्म होता है अल्वन के सास्त फलिवल उतसे डिवेट filled in बूंध ale उनको हम चेंज कर सकते हैं ऑर तो颜ौ जो एंड एड्रेस है 191.25.25.255 ठीक है तो जो हमारी होस्ट आइडी है 16 और जो नेटवर्क आइडी है वो भी 16 मतलब बैलेंस है रहता है नेटवर्क में बट फस्टर टू बीट फिक्स है तो जो हम नेटवर्क में यूज करेंगी वह 14 अगर हम इसके केलकुलेशन की बात कर है तो हमारे पास जो आएडर्श ऑनी और सम्झें के ताफ मां बता था कि गल्कुलेट करना है तो आपको 2 की power में जित्ते भी host है उसको आपको calculate करना है तो यहां जो मेरे पास host bit है वो 16 है तो 2 की power 60 तो मेरे पास जो result आया 65,536 और इसमें से minus 2 क्योंकि एक network address broadcast address ठीक है तो जो पॉसिबल एड्रेस है 65,534 होस्ट एड्रेस में डिवाइस के उपर असाइंड कर सकता हूं मतलब कम्प्यूटर के उपर असाइंड कर सकता हूं अगर बात नेटवर्क करें हमें तो 16 bit हमार पास नेटवर्क की है ठीक है बट टू भीट ठीक्स है तो माइनस टू और जो हमार पास बिड बसती है वह 14 तो हमार पास नेटवर्क केल्कुलेट करने का फार्मूला है तो की पावर एन मतलब जित्ती बीट आपकी नेटवर्क है तो 14 बीट है मेरे पास जो टू की पावर 14 तो जो पॉसिबल नेटवर्क एड्रेस है मेरे पास 16,384 तो इस तरीके से आप नेटवर्क और होस्ट एड्रेस केल्कुलेट कर सकते हैं अगर इसके डिफार्ट नेटवर्क मास्की बात की जाए तो 255.255.0.0 तो इस तरीके से आप क्लास भी में केल्कुलेशन परफॉर्म करते हैं इसकी और बात करें तो इसमें जो एक रेंज होती है 169.254.xx यह एक्सेप्शन है मतलब एक स्पेशल रेंज है जो जब कोई ड कम्प्यूटर को आईपी अड्रेस नहीं मिलता है तो इस रेंज में से एक आईपी अड्रेस मिलता है जिसे हम अभी पा कहते हैं तो इस रेंज के जो डिवाइस है खुद कंफिगर नहीं कर सकते हैं और इसकी बात की जाए तो इसके जो 172.16.00 से लेकर 172.31.255.255 तक की ज जर्व है मतलब इसका हम राउटेबल जहां आपको राउटेबल यूज़ करना है वह आप नहीं कर पाऊंगे मतलब पॉब्लिकली यूज़ नहीं कर पाऊंगे प्राइवेट नेटवर्क में आप उसका उसका है तो आज के इस वीडियो में हमने है यूज़ आप अवरे में जाना है 57 नेटवर्क में पॉस्ट बीड 7 में से टू बित सर आती है तो जो पॉसिबल नेटवर्क की बिट बस्ति हैं हमारे पास 14 और 2 की पावर 14 तो जो नेटवर्क एट्रेस 16384 और 2 की बाहुत 16 फुस्ट तो जो पॉसिबल एट्रेस आते हैं 65534 तो आज के लिए फ्रेंड्स इता हैं मिलते हैं नाइस्ट वीडियो में थैंक्स पर वाचिए